Hello friend, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में आपको toy rakhne k liye या फिर kapde rakhne k liye laundrybag बनाना बताऊंगी। तो आप इसको किसी भी यूज़ में ले सकते हो। तो यहाँ पर जो इस बैग है इसकी खास बात आज ये है कि इसको इस तरीके से आप फोल्ड करके दोनों साइड से यूज़ कर सकते हो, यानी दोनों साइड के फैब्रिक को आप यूज़ कर सकते हो। चलो इसे बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने इसके पांच पीस कट कर लिए हैं, जिसका मेज़रमेंट यहाँ पर मैं आपको बता देती हूँ इसका मेज़रमेंट कितना है। तो मैंने यहाँ पर इसका एक पीस लिया है, उसका मेज़रमेंट सिक्सटीन और इधर से भी सिक्सटीन, यानी दोनों तरफ से मैंने सिक्सटीन इंच लेते हुए एक स्क्वायर पीस कट किया है। तो इसके फाइव पीस मैंने कट कर लिए हैं। इसी तरीके से मैंने यहाँ पर जो हमें लाइनिंग यूज़ करनी है तो आप लाइनिंग का कपड़ा या फिर अगर आपको सेम फैब्रिक अच्छा सा कोई फैब्रिक लेना है तो दोनों तरफ से आप यूज़ कर सको, तो उसी के भी फाइव पीस। और साथ साथ में मैंने यहाँ पर जो पाइप लेके आते हैं पानी वाले या फिर इलेक्ट्रिसिटी वाले, उसी के साथ आते हैं जो ये बोरी होती है, मैंने उसका यूज़ किया। आप चाहो तो आटे चावल वाली बोरी भी यूज़ कर सकते हो। उसके बाद हमें नीचे लाइनिंग रखनी है। लाइनिंग के बाद ऊपर का यहाँ पर जो भी आप यूज़ कर रहे हो बीच में, तो बोरी को या फिर फोम को, उसके बाद मेन फैब्रिक को रखते हुए मैं पांचों पीस को रेडी कर लूँगी। तो इस तरीके से देखिए मैंने पांचों पीस को रेडी कर लिया है। रेडी करने के बाद इनमें से आपको एक पीस लेना है, क्योंकि सारे साइज़ हमारे एक ही बराबर है। तो यहाँ पर एक पीस ले लिया है। लेने के बाद हमें यहाँ पर पहले पीस को उल्टा रखना है और दूसरे पीस को उसके ऊपर सीधा रखना है। फिर उसके बाद देखिए दोनों साइड मेरे राइट साइड है और इसको यहाँ से स्टिच कर लेना है। तो मैंने यहाँ से इसको स्टिच कर लिया है। देखिए इस तरीके से आएगा और यहाँ पर हमारा जॉइंट आएगा। अब मैं यहाँ पर पाइपिंग लगानी है, तो पाइपिंग के लिए आप कोई भी फैब्रिक ले सकते हो। मेरे पास प्रिंटेड है तो मैं प्रिंटेड ले रही हूँ। आप यहाँ पर प्लेन या फिर सेम फैब्रिक भी ले सकते हो। तो यहाँ पर इसको यहाँ स्टिच कर लेना है। जो भी एक्स्ट्रा पार्ट है हमें उसे कट कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने इसको जॉइंट कर लिया है। जॉइंट करने के बाद इसको दूसरी तरफ से हमें एक फोल्ड, फिर उसके बाद एक फोल्ड और करना है, यानी डबल फोल्ड करते हुए हमें इसको पाइपिंग को अटैच कर लेना है और इसके पूरे पूरे हमें इसको स्टिच कर लेना है। ऐसे ही हमें दूसरा पार्ट को भी रेडी कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने पाइपिंग लगा ली है। पाइपिंग लगने के बाद दो पीस की बीच में पाइपिंग लगते हुए हमारा एक पार्ट रेडी है। इसी तरह मैंने यहाँ पर एक पार्ट और रेडी कर लिया है। तो वैसा ही सेम मैंने एक पार्ट और रेडी किया है, तो इसको भी इसके ऊपर रखेंगे। तो पहले वाले पार्ट को उल्टा और दूसरे वाले को सीधा रखते हुए मैं इसको यहाँ पर इस कॉर्नर में स्टिच कर लूँगी, साथ में पाइपिंग में लगा लूँगी और दूसरे कॉर्नर में भी स्टिच करते हुए उसी तरह पाइपिंग लगा लूँगी। तो देखिए मैंने यहाँ पर ये जॉइंट कर लिया है। जॉइंट करने के बाद देखिए मेरा जो ये है वो कुछ इस तरीके से दिखेगा। यहाँ पर ये एक बॉक्स बन के हमारा रेडी है। तो ऊपर से हमें इसको खुला है और नीचे से भी अभी तक खुला ही है, तो इसको हम पैक करने के लिए यहाँ पर जो हमारा पांचवा पीस था उसको रखेंगे और चारों तरफ से हम इसको स्टिच कर लेंगे। तो बस चारों तरफ से हमें इसको अच्छे से इसको स्टिच कर लेना है।
यहाँ पर देखिए हमारा स्टिच हो गया है। स्टिच होने के बाद यहाँ पर पाइपिंग लगा लेंगे। जिस तरीके से हमने पाइपिंग लगाई थी वैसे ही यहाँ पर इसको भी पाइपिंग लगा लेंगे। तो आप इसको यहाँ पर इस तरीके से इसको जॉइंट कर लीजिए चारों तरफ और जॉइंट करने के बाद हम इसको फोल्ड करेंगे। तो पहले हम इसको जॉइंट कर लेते हैं। जॉइंट करने के बाद यहाँ पर ऊपर की साइड में हमें यहाँ पर हैंडल की ज़रूरत है, तो हम यहाँ पर हैंडल लगाएंगे। तो मैंने यहाँ पर सेम फैब्रिक का एक पीस लिया है जिसका मेजरमेंट है, देखिए यहाँ पर एट बाई थर्टीन इंच इसका मेजरमेंट है। तो आप यहाँ पर चाहो तो कपड़े को कम बेसी भी कर सकते हो। तो मेरे पास ये लास्ट फैब्रिक इतना ही था तो मैंने पूरा ही ले लिया और हैंडल थोड़ा मोटा बन जाएगा मजबूत, इसलिए मैंने मोटा लिया। इसको इस तरीके से फोल्ड करते हुए मैं इसको स्टिच कर दूंगी। स्टिच करने के बाद देखिए हमारा हैंडल बन के रेडी है। अब इसको हमें यहाँ पर दो पार्ट में, एक इस तरफ और एक उसके जस्ट सामने वाले पार्ट पे हैंडल लगाना है। तो मैं यहाँ पर इसके सेंटर में इस तरीके से हैंडल लगा लूँगी और यहाँ पर इसको स्टिच कर लूँगी। इसी तरह दूसरी तरफ भी हमें हैंडल को लगा लेना है। हैंडल लगने देखिए हम लग गए हैं। लगने के बाद मैंने साथ साथ में यहाँ पर पाइपिंग भी लगा ली ऊपर की साइड में। तो ऊपर यहाँ पर अंदर की साइड से पाइपिंग ली थी। अब इसको यहाँ पर इस तरीके से बाहर की तरफ डबल फोल्ड करते हुए मैं पाइपिंग को पूरे में अटैच कर लूँगी। तो इस तरीके से फोल्ड करेंगे, पूरे में इसको अटैच कर लेंगे और पीछे भी इसी तरीके से देखिए मैंने यहाँ पर सिंगल लगा लिया। लगाने के बाद इसको भी डबल फोल्ड करते हुए मैं पाइपिंग को अटैच कर लूँगी। उसके बाद हमारा यहाँ पर ये storagebag बन के बिल्कुल रेडी है। देखिए मेरा यहाँ पर ये बैग बन के रेडी हो गया है। यहाँ पर हैंडल भी लग गए हैं इसको कैरी करने के लिए और अंदर की साइड भी इसको आप फोल्ड कर सकते हो, ताकि हम क्या कर सकते हैं कि बाहर वाला जो पार्ट है हम उसका भी यूज़ कर सकते हैं और अगर अंदर वाला पार्ट चाहिए हमें तो इसको भी फोल्ड करते हुए हम उसका भी यूज़ कर सकते हैं। यानी टू इन वन फैब्रिक में ही हमारा यहाँ पर organizer बन के रेडी है। अब अब इसमें कोई भी अपने चाहो तो कपड़े डाल के रख लीजिए, laundrybag में यूज़ कर लीजिए, किसी में भी आप यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर laundrybag में यूज़ करना चाहते हो तो आप laundrybag में यूज़ कर सकते हो, या फिर आप चाहो तो kapde rakhne k liye भी यूज़ कर सकते हो, या फिर आप बच्चों के खिलौने भी रख सकते हो। तो कैसे भी करके आप इसको अपने अकॉर्डिंग इसको यूज़ में ले सकते हो। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और अगर चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करके भी ज़रूर बताना आज का आइडिया आपको कैसा लगा। Thank you for watching.